जय श्री राम दोस्तों तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि एक गुड क्वालिटी Bluetooth module और एक लो क्वालिटी Bluetooth module में से हमें कौन सा ख़रीदना चाहिए और इसका रीज़न क्या है। तो ये मेरे पास दो Bluetooth module है, एक ये डी एंड जी का आप देख पा रहे होंगे तो ये एक लो क्वालिटी Bluetooth module है और ये अल्पाइन का जो आप देख पा रहे होंगे ये गुड क्वालिटी Bluetooth module है। चलिए इनको खोल के देखते हैं कि एक्चुअली इसमें डिफरेंस होता क्या है। तो हम लो क्वालिटी से पहले स्टार्ट करेंगे। तो ये लो क्वालिटी वाला हमारा Bluetooth module है, इसमें से ये एक वायरलेस रिमोट भी आपको मिलेगा <clears throat> और ये हमारा ये गुड क्वालिटी वाला, इसको भी आप खोल लेते हैं। इसके साथ भी हमारा जो है रिमोट आ रहा है वो पैकिंग के साथ आ रहा है। तो इस प्रकार से ये दो हमारे Bluetooth मॉड्यूल्स है, ये हमारा लो क्वालिटी वाला और ये हमारा हाई क्वालिटी वाला। तो सबसे पहले मैं लो क्वालिटी वाला आपको दिखा देता हूँ। तो बेसिकली ये आपको सौ रुपये के अंदर मिल जाएगा मार्केट में और इसका प्लास्टिक्स जो है वो एक लो क्वालिटी वाला है। उसके बाद ये इसका प्रिंट जो होता है वो थोड़ा सा आपको देखने से ही पता चल जाएगा कि इसकी क्वालिटी जो वो लो है। और मैं इसको यूज़ किया हूँ तो इसका एक मेरे को ड्रॉबैक ये भी लगा, जब आप इन कीज़ को ज़्यादा यूज़ करते हो तो ये अंदर पुश हो जाती है और यहाँ से टूट जाती है। और बाकायदा इसके आप कंपोनेंट अगर देखोगे तो मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, तो ये आपको पीसीबी देखने के बाद पूरी लो क्वालिटी में डिफाइंड है, पूरी की पूरी जो बनी हुई है वो लो क्वालिटी में बनी हुई है और इसके कंपोनेंट्स भी पूरे जो है लो क्वालिटी वाले हैं। अभी आप इसका अगर ये ऊपर का ग्लास ही देखोगे, ये बहुत ही लो क्वालिटी वाला है। और एक इसका मेन, ये तो ठीक है भाई क्वालिटी का कोई इशू नहीं है कि लो क्वालिटी वाला दे रहा होगा, पर इसका मेन रीज़न क्या होता है, आप इसको जब भी आपके कोई भी अच्छे बोर्ड में या फिर <clears throat> good quality वाले साउंड में लगाओगे तो ये हमिंग का प्रॉब्लम नहीं होगा। सबसे मेन रीज़न है लो क्वालिटी वाला माल आपको भी प्रोडक्ट अगर परचेस करते साउंड रिलेटेड तो उसका वो जो आउटपुट होना चाहिए वो आउटपुट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि इसमें लो क्वालिटी वाले कंपोनेंट्स जो है वो दरअसल यूज़ हुए होते हैं। तो इसमें भी उसी तरह का आपको प्रॉब्लम दिखाई देगा भाई, कभी पावर सप्लाई देने के बाद में कभी फ्लक्चुएट करेगा, कभी उठाएगा नहीं। का उसके बाद हमारा जो इसमें रेडियो का भी फीचर्स होता है तो ये जल्दी से रेडियो पकड़ेगा नहीं। उसके बाद में हमारा हमिंग का साउंड आएगा जब भी हम इसको मॉड्यूल में कनेक्ट करेंगे। और इसका और एक ये रीज़न भी होता है कि आप, आप अगर आपका समहाउ आपके ट्रांसफार्मर से थोड़ा बहुत करंट ज़्यादा आ गया या फिर फ्लक्चुएट हो गया तो ये जल्दी ही ख़राब हो जाता है। इसका किसी भी प्रकार का कोई भी यूज़ नहीं होता है, ये एक ही बार में शॉर्ट हो जाता है। अगर ये तो हो गया भाई हमारा लो क्वालिटी वाला। अभी अगर हम हाई क्वालिटी वाले पे जाते हैं तो आप अगर पीसीबी देखेंगे तो वेल डिफाइंड पीसीबी होती है, इसमें जो कंपोनेंट्स लगे होते हैं उनकी क्वालिटी भी बहुत बेहतरीन होती है। उसके बाद में इसका जो आप फ्रंट देखोगे तो एक एक लेटर इसका प्रॉपरली बनाया हुआ होता है। उसके बाद में कीज़ का अरेंजमेंट प्रॉपर होता है। उसके बाद आप इसको कितना भी यूज़ करें, इसका कोई भी आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं दिखेगा। Side effect in the sense, इसको आपको कोई टूटेगा नहीं, कुछ बिगड़ेगा नहीं। इसको लॉन्ग टर्म में भी आप यूज़ करेंगे तो भी ये अच्छे से चलेगा। उसके बाद में एक मेन रीज़न है कि इस टाइप की जो क्वालिटी वाली आपको ब्लूटूथ मॉड्यूल्स मिलते हैं तो इसमें क्या होता है, हमिंग आपको नहीं देखना पड़ेगा। क्योंकि बहुत सारे लोगों का यूट्यूब पे भी क्वेश्चन आते हैं, लोग सर्च करते हैं कि भाई आ, हमने तो बना लिया, इसमें हमिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो कैसा है, इसमें ग्राउंड का जो सिस्टम होता है, ये लो क्वालिटी वाले भाई इसको बना देते हैं, इसमें ग्राउंड प्रॉपर नहीं करते हैं, या फिर बहुत ही थिन वायर का यूज़ कर दिया, या फिर पीसीबी का वो क्वालिटी नहीं होती है जिससे ग्राउंड इसमें प्रॉपर मेंटेन हो सके। देखिए, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ में पॉजिटिव का जितना रोल है उतना ही उसमें ग्राउंड का या फिर निगेटिव का रोल होता है। तो अगर आपके Bluetooth module में या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर ग्राउंड प्रॉपरली सेट नहीं होगा, ग्राउंड प्रॉपरली ट्रेस्ड आउट नहीं होगा, तब उसमें दिक्कत आना तय होता है। तो इन तरह की जो हाई क्वालिटी किट्स होती है या फिर जो अच्छी क्वालिटी की किट्स होती है, ब्लूटूथ किट्स होती है या फिर एम्पलीफायर किट्स होती है, तो इनमें क्या होता है, एक स्पेसिफाइड ग्राउंड का सर्किट होता है या फिर वो उनका ट्रेसिंग होता है, उसके ज़रिए वो ग्राउंड फ्लो करवाते हैं और हर एक कंपोनेंट से उसका एक कांटेक्ट रहता है सर्किट के अंदर। तो उसी हिसाब से इस अच्छे मॉड्यूल में भी उसका ट्रेस आउट होता है। तो इस प्रकार के मॉड्यूल में हमिंग का आवाज़ आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा अगर आप इसके प्रॉपर कनेक्शन करते हैं। तो इस प्रकार का आ, कोई भी आप हाई क्वालिटी वाला और लो क्वालिटी वाला देखेंगे और उसको टेस्ट करेंगे तो आपको ये डिफरेंस आसानी से पता चल जाएगा। तो वीडियो तो हमारा कुछ इसमें मैं उसको चला वाला के कुछ दिखाने वाला नहीं हूँ, क्योंकि कैसा है इसमें चला के दिखाऊंगा तो दोनों में भी सेम आएगा, ब्लूटूथ आएगा, ये आएगा, वो आएगा। और ये ऐसी चीज़ नहीं है कि मैं आपको बताऊं, क्योंकि ये सभी लोगों को पता है, मिलता है सबको, इसका इस्तेमाल पता है कि भाई इधर पॉजिटिव निगेटिव आ रहा है, यहाँ पे लेफ्ट राइट आउट का और एंटीना का सिग्नल आ रहा है, तो इसको कैसे लगाना है। तो जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको इसका डिफरेंस बता दिया कि एक्चुअली में इसका डिफरेंस होता क्या है लो क्वालिटी और गुड क्वालिटी में। तो चलिए दोस्तों, ठीक है, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।